देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
नमस्कार, मैं मेघा हिंदुस्तानी स्वागत करती हूं आपका देश नीति पर। महाराष्ट्र के exit poll आने से भारतीय जनता पार्टी की घबराहट बहुत तेज हो गई है। अब देखिए ना, jammu kashmir, हरियाणा, झारखंड, महाराष्ट्र और अगले साल तो बिहार में भी विधानसभा चुनावों का आगाज कुछ राज्यों में हो भी चुका है और कुछ राज्यों में होने भी वाला है। ऐसे में ओपिनियन पोल, exit polls अलग अलग राज्यों की जो निकल कर आ रही है वो चौंका देने वाली है, भारतीय जनता पार्टी के लिए झटका देने वाली है। लेकिन ये झटका जोरों से अब इस कदर लग रहा है, या यूं कहूं कि जोरों से झटका भारतीय जनता पार्टी को इस वजह से भी लग रहा है क्योंकि खुद के गठबंधन के साथी अब साथ छोड़ते हुए नजर आ रहे हैं। जी हां, मैं बात कर रही हूं हर्षवर्धन पाटिल की। हर्षवर्धन पाटिल ने साथ छोड़ दिया है महायुति गठबंधन का और महाविकास अघाड़ी के साथ आ पहुंचे हैं। तो क्या खबर इस वक्त निकल कर आ रही है महाराष्ट्र से, सीधा रुख करते हैं। देखिए स्क्रीन पर नजर डालिए, न्यूज़ 18 की खबर है, लिखा है महाराष्ट्र चुनाव, शरद पवार ने फेंक दिया पासा, अजीत पवार का विधानसभा चुनाव में न हो जाए लोकसभा वाला हाल। और ऐसे में कयास ये लगाए जा रहे हैं कि कहीं अजीत पवार का हाल लोकसभा जैसा ना हो जाए, जैसा लोकसभा में पटखनी खानी पड़ी थी एनसीपी को, यानी कि अजीत पवार वाली एनसीपी को जो पटखनी खानी पड़ी थी, क्या उसी तरीके के या मैं कहूं उसी तर्ज का अब आलम होने वाला है फिर से एक बार विधानसभा चुनाव में। खबर क्या निकल कर आ रही है पूरी आपको बढ़ाते हैं, स्क्रीन पर नजर आए। हर्षवर्धन पाटिल का बड़ा दावा, महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव से पहले पाला बदलने की अटकलों के बीच BJP के नेता हर्षवर्धन पाटिल मुंबई में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी यानी शरद चंद्र पवार के प्रमुख शरद पवार से मिले। पार्टी ने बाद में कहा कि शरद पवार ने उनसे उनकी पार्टी में शामिल होने और विधानसभा चुनाव लड़ने का आग्रह किया है। पाटिल ने कहा कि शरद पवार ने उनसे कहा है कि वह उनको चुनाव जिताएंगे। हर्षवर्धन पाटिल और शरद पवार की मुलाकात के बाद महाराष्ट्र सरकार में मंत्री और भाजपा नेता चंद्रकांत पाटिल ने कहा कि पूर्व राज्य मंत्री हर्षवर्धन पाटिल को एनसीपी में शामिल होने के अपने फैसले पर पछतावा होगा। उन्होंने कहा कि जो लोग ये महसूस कर रहे हैं कि उन्हें विधानसभा चुनावों में भाजपा द्वारा फिर से मैदान में नहीं उतारा जाएगा, वे पार्टी छोड़ रहे हैं। चंद्रकांत पाटिल ने कहा कि जब हम चुनाव जीतेंगे और हर्षवर्धन पार्टी में फिर से शामिल होने के लिए हमारे पास आएंगे तो हमारे शीर्ष नेता तय करेंगे कि उन्हें वापस लिया जाए या नहीं। मतलब घमंड देख रहे हैं आप, यहाँ पर जो exit polls निकलकर अलग अलग राज्यों के आ रहे हैं उसमें साफ ये बात साबित हो रही है कि कांग्रेस की सरकार बनने वाली है और ऐसे में इनका घमंड सातवें आसमान पर है और कह रहे हैं हर्षवर्धन पाटिल अभी तो दूसरे गठबंधन के साथ चले गए हैं, लेकिन सरकार जब भाजपा की गठबंधन की बनेगी तो ऐसे में हर्षवर्धन पाटिल को एक बार वापस आना पड़ सकता है और फिर आला कमान ये तय करेगा कि उन्हें पार्टी में वापस शामिल करना है या फिर नहीं। मतलब अभी पार्टी जो है सत्ता में आई भी नहीं है, सरकार भी नहीं बनी है और संभावना भी नहीं है, जैसा मोदी जी कहते हैं कांग्रेस के बारे में। और यहाँ पर इनके मंत्रीगणों में इतना घमंड है कि जो पार्टी में छोड़कर जा रहे हैं उनको नसीहतें और इस तरीके की बातें कह रहे हैं कि वापस पार्टी में आएंगे तो देखा जाएगा शामिल करना है कि नहीं। अरे भाई सरकार तो बना लो, सरकार बन नहीं रही और अभी से ही इनको पाला बदलने और किसको पाला में लाना है विपक्ष से, इसकी तैयारी चल रही। अब हर्षवर्धन पाटिल का जो नाम सामने आया है, आपको बता दें एक बड़ा चेहरा है। एनसीपी शरद पवार से मुलाकात के बाद शरद पवार ने कहा कि इन्हें अजीत पवार के खिलाफ उतारा जाएगा और ऐसा कहा जा रहा है कि हर्षवर्धन पाटिल ने यह बात कही है कि उनके समर्थक चाहते हैं कि वो उस सीट से चुनाव लड़े जहां से अजीत पवार चुनावी मैदान में ताल ठोकते हैं। यानी अगर ये मुकाबला अजीत पवार के खिलाफ हो जाएगा तब देखना दिलचस्प होगा कि हर्षवर्धन पाटिल बनाम अजीत पवार के इस रणनीति, इस संघर्ष में, या मैं कहूं इस संग्राम में कौन, सियासी संग्राम में कौन बाजी मारता है। लेकिन महाराष्ट्र से जुड़ी, अन्य राज्यों से जुड़ी, चुनाव से जुड़ी जो कुछ भी खबर इस बार अपडेट्स हमारे पास है वो आपको पहुंचा देना। भारत टाइम्स की खबर देखिए, लिखा है exit polls के नतीजों ने बढ़ा दी BJP की टेंशन, महाराष्ट्र और झारखंड की चुनौती कैसे करेगी पार। अब आपको पता है भारतीय जनता पार्टी का ये रणनीति रही हमेशा से कि दूसरे पार्टी के जो लोग होते हैं उन्हें अपनी पार्टी में शामिल करो और उन्हें प्राथमिकता दो। भारतीय जनता पार्टी के लिए वफादारी, भारतीय जनता पार्टी के लिए उनके पुराने नेताओं की कोई भी अहमियत नहीं रहती है। लिहाजा जो दूसरे पार्टी से लोग आते हैं उन्हें शुरुआत में तो बहुत प्राथमिकता दी जाती है और फिर उन्हें आदत हो जाती है उस महत्वता की, लेकिन जैसे ही वो पुराने हो जाते हैं और फिर जो नए विपक्ष के लोग पक्ष में आते हैं उन्हें फिर महत्वता दी जानी शुरू कर दी जाती है। ऐसे में प्राथमिकी जो थे पहले प्राथमिकता खो चुके, अब पुराने हो गए जो नेता है विपक्ष से आए हुए, उन्हें ऐसा लगता है कि भाजपा में उनकी इज्जत है नहीं, लिहाजा इस्तीफे का दौर जो है वो शुरू हो जाता है। एक के बाद एक इस्तीफा जो है लोग देने लग जाते हैं नेतागण, और फिर भारतीय जनता पार्टी के लिए मुसीबतें बढ़ जाती है। यानी ये रणनीति जिसके तहत विपक्ष के नेताओं को प्राथमिकता दी जाती है और अपने ही वफादार नेताओं को साइडलाइन कर दिया जाता है, ये भाजपा की रणनीति इस बार चुनाव में काम नहीं आ रही है। लिहाजा exit poll के नतीजों ने तो टेंशन बढ़ाई ही है और अब इस रणनीति के तहत भी भारतीय जनता पार्टी को इस्तीफों का सामना करना पड़ रहा है, जिससे टेंशन जो है वो दोगुना हो चली है। इसके अलावा खबर नवभारत टाइम्स की लिखा है, हरियाणा, महाराष्ट्र, झारखंड विधानसभा के चुनावों में BJP की हार से टूटेगा एनडीए, जाने क्यों सबकी नजर नीतीश कुमार पर। अब देखिए महाराष्ट्र से लेकर बिहार तक ऐसी ही खबर निकल कर आ रही है। बिहार में तो ये भी खबर निकल कर आ रही है कि जेपी नड्डा नीतीश कुमार से मुलाकात करते हैं, पहुंचते हैं, लेकिन नीतीश कुमार जो है पहले ही दिल्ली पहुंच लेते हैं और फिर दिल्ली पहुंचकर खबर आती है कि वो शाह और मोदी से मुलाकात करने गए हैं। लेकिन जोर का झटका तो तब लगता है जब नीतीश कुमार शाह और मोदी से भी नहीं मिलते हैं। कहा जा रहा है कि जेपी नड्डा का यह दूसरा दौरा है बिहार को और नीतीश कुमार को मिलने के लिए, लेकिन नीतीश कुमार यहाँ पर नहीं मिलते हैं उनसे। एक और खबर देखिए, लिखा है नीतीश है नाराज या BJP में गड़बड़ी, आखिर एक दिन के लिए बिहार क्यों आ रहे हैं जेपी नड्डा। तो ये पूरी की पूरी खबर मैंने आपको बताई।
कि महाराष्ट्र के चाहे हरियाणा हो, चाहे झारखंड हो, बिहार हो, सभी राज्य जहां पर विधानसभा है, भारतीय जनता पार्टी की हालत काफी खस्ता है। और ऐसे में जो exit poll jammu kashmir का निकल कर आ रहा है, आपको अलग अलग जो एजेंसीज है उसका बता दे क्या निकल कर आ रहा है। खबर देखिए, लिखा है jammu kashmir के 90 में से 90 में बहुमत के लिए 46 चाहिए। आज तक सी वोटर ने बताया है कि भाजपा को 27 से 32 सीटें मिलने की उम्मीद है, कांग्रेस को 40 से 48 सीटें मिलने की। एक्सिस माई इंडिया के अनुसार भाजपा को 24 से 34 और कांग्रेस को 35 से 45। पीपल्स पल्स भाजपा को 23 से 27, कांग्रेस को 46 से 50। गुलिस्तान न्यूज 29 भाजपा को, कांग्रेस को 34। रिपब्लिक मैट्रिक्स भाजपा को 30 और 37 कांग्रेस को। यानी अलग अलग जो एजेंसियां हैं वो दावा कर रही है कि jammu kashmir में इंडिया गठबंधन काफी मजबूत और बहुमत के पार नजर आ रहा है, क्योंकि 46 अगर जादुई आंकड़ा है तो दो एजेंसियों ने तो दावा कर ही दिया है कि 46 मिल जाएगा। अब देखना दिलचस्प होगा दोस्तों कि ये दावे जो किए जा रहे हैं इसमें कितनी सच्चाई है। लेकिन एक बात तय है कि विधानसभा चुनावों के इस exit poll से भारतीय जनता पार्टी की नींद उड़ गई है और पार्टी के शीर्ष नेतृत्व के जो नेता हैं उनके लिए अब टेंशन इसलिए भी बढ़ गई है क्योंकि जो इकाई के नेता है, जो राज्य के नेता है, जिन्हें प्राथमिकता नहीं दी जा रही है, वो पार्टी की सदस्यता भी छोड़ रहे हैं। लेकिन सदस्यता छोड़ने के साथ वो दूसरे पार्टी में शामिल होकर उनके ही खिलाफ चुनाव लड़ रहे हैं, जो काफी गद्दावर माने जाते हैं। तो ऐसे में क्या होने वाला है अंजाम ये चुनाव का, विधानसभा चुनावों का, देखने वाली बात होगी। कमेंट करके बताइए क्या राय है आपकी हर्षवर्धन पाटिल पर। मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए देशनीति। धन्यवाद।